नमस्कार दोस्तों, Ankit Business Vlogs की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम एक ऐसे व्यापार के बारे में बात करने वाले हैं जो मार्केट में काफी ज्यादा चलता है। दोस्तों हर छोटी से छोटी दुकान पे उस आइटम की काफी अच्छी सेल आती है। दोस्तों हमारी काफी दिनों से वीडियोस नहीं आ रही थी, तो काफी लोग कमेंट कर रहे थे कि भैया वीडियोस क्यों नहीं आ रही है, नए बिजनेस आइडिया के बारे में बताइए। दोस्तों मैं बता देना चाहूंगा कि आप सभी के सपोर्ट और प्यार की वजह से अब हमने अपना खुद का गोडाउन ले लिया है। दोस्तों अब तक हमारा गोडाउन रेंट पे था, बट अब हमारा खुद का गोडाउन जयपुर में हो चुका है। तो दोस्तों जो भी भाई जयपुर विजिट करना चाहे एक बार मेरे से लोकेशन एड्रेस वगैरह ले ले। जब भी, भी आपको आना है तो एक बार लोकेशन कंफर्म कर ले, टाइम बता दे कि किस दिन आपको आना है। आप जयपुर विजिट करके भी यहाँ से भी सामान ले जा सकते हैं। तो दोस्तों हमारा दिल्ली में अभी भी काफी लोग पुरानी वीडियो, दो साल पुरानी वीडियो देख के मेरे को मैसेज करते हैं कि भैया आपका काम तो दिल्ली में था। तो मैं उनको बता देना चाहूंगा कि हमारा कोई दिल्ली में काम नहीं है, हमारा काम सिर्फ जयपुर में है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉफी के व्यापार के बारे में। दोस्तों टॉफी आपने देखी होगी काफी ज्यादा मार्केट में बिकती है और काफी ज्यादा मार्जिन भी इन पे मिलता है। दोस्तों आप लोग काफी अलग अलग जगह से बाई करते हो, मैं किसी के बारे में कुछ नहीं बोलना चाहूंगा, जहां से भी आपको सही मिले सस्ता मिले वहां से बाई कीजिए। दोस्तों मेरे पास जो जो आइटम है वो आइटम आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। दोस्तों मैं शुरुआत करने चाहूंगा 25 पैसे वाली वैरायटी से, जो कि 25 पैसे में मार्केट में सेल होती है। ये देख सकते हो दोस्तों इक्लियर्स मिलने वाली है, ये अट्ठासी रुपए किलो, अट्ठासी रुपए किलो में 700 दाने आते हैं। उसके बाद देख सकते हो दोस्तों ये दूध मलाई वाली टॉफी है, ये अट्ठासी रुपए किलो में 700 पीस आते हैं एक किलो में। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो इसमें एक किस्मी भी मिल जाएगी, एक किस्मी वाली वैरायटी होती है, ये भी अट्ठासी रुपए किलो में 700 पीस आते हैं। और दोस्तों देख सकते हो टैटू की वैरायटी मिलने वाली है अपने पास। टैटू का भी माल जितना चाहिए उतना आपको मिल जाएगा। अट्ठासी रुपए में 680 से सात सौ बीस, सात सौ दाने के बीच में आते हैं और ये अट्ठासी रुपए किलो अपने यहाँ से मिल जाएगी। दोस्तों इसके बाद देख सकते हो 50 पैसे में भी अपने पास दूध मलाई मिल जाएगी, एक इक्लियर्स मिल जाएगी, एक ब्लू इक्लियर्स मिल जाएगी। ये वाली सॉफ्ट वाली वैरायटी 84 रुपए किलो है, 500 पीस इसमें आने वाले हैं। हार्ड में भी मैं आपको काफी ज्यादा वैरायटी दिखाने वाला हूं 50 पैसे में। ये बोनेटो और मजेलो है, ये 84 रुपए किलो में 470 से 480 पीस आते हैं। इसमें भी मेरे पास और वैरायटी भी है, जो भारी दाने का माल है वो 400 पीस आते हैं, उसमें 11 प्रकार के आइटम है, वो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों एक रुपए में देख सकते हो हमारे पास मिल्क वाली मिल्क फ्रेश मिल जाएगी और आप देख सकते हो मिल्क फ्रेश है और ये डेयरी मिल्क है, डेली मिल्क करके आती है वो मिल जाएगी, पार्क मिल जाएगी, बोनेटो मिल जाएगी और किस्मी मिल जाएगी। इनके सभी के अधिकतर आइटम्स के स्टिकर भी अपने पास अवेलेबल हो जाएंगे, जो आप जार या पोलोथीन वगैरह पे लगा के सेल कर सकते हैं।
दोस्तों एक रुपए का एक स्टिकर पड़ने वाला है। आप 100 पीस की पैकिंग बनाइए, 200 पीस की पैकिंग बनाइए, एक किलो की पैकिंग बनाइए, ऐसे मार्केट में सेल कर सकते हैं। ये सारी की सारी बार वाली आइटम 84 रुपए केजी मिलने वाली है। ये आपको 280 से 290 पीस एक किलो में आ जाते हैं। दोस्तों इसके बाद आप देख सकते हो कोकोनट है, काजू है और ब्लू इक्लियर्स है। एक रुपए की सेल वाला ये आइटम है और ये आपको चौरासी रुपए किलो में 300 पीस आ जाते हैं। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो एक रुपए की सेल में हमारे पास हार्ड वाली आइटम भी मिल जाएगी। हार्ड वाली में पल्स ब्लू वाली मिल जाएगी, पल्स नीली वाली मिल जाएगी। पल्स में मतलब ब्लू एंड ग्रीन दो या तीन प्रकार के आइटम है वो मिल जाएंगे। कॉफी मिल जाएगी आपको, कॉफी वाली आती है ना वेरायटी, कॉफी वाली मिलने वाली है, पल्स मिलने वाली है। पल्स 330 पीस आते हैं एक किलो में, 84 रुपए केजी के हिसाब से पल्स आपको मिल जाएगी। ये वाली वैरायटी थोड़ी हैवी क्वालिटी वाली है और थोड़ा दाना भारी है, तो ये 250 पीस एक किलो में आएंगे, बट आपको 84 रुपए केजी ही मिलने वाली है। ये देख सकते हो पटाखा करके है, इसमें भी दो तीन अपने पास आइटम मिल जाएंगे। ब्लू मतलब अपने पास ऑरेंज मिल जाएगा, मैंगो मिल जाएगा और देख सकते हो ग्रीन ट्रीट करके एक ऐसा है फ्लेवर है, ये भी 84 रुपए केजी में 250 पीस आने वाले हैं। दोस्तों वैरायटी काफी मिलने वाली है, लॉलीपॉप मिल जाएगी नब्बे रुपए किलो में आपको 240 पीस मिलने वाले हैं। अब 50 पैसे में बात करने वाले हैं कि हार्ड वाले आइटम की। देख सकते हो आप ग्रीन एप्पल है जो 84 रुपए केजी में 400 दाने आएंगे। ये थोड़ा भारी आइटम है, दाना भारी रहने वाला है, हल्का दाना नहीं है वो, ये आपको मिल जाएगा। इसमें देख सकते हो फ्लेवर देख सकते हो आप, पान है, जेली है और एक क्रीमी है, मैंगो है, कॉफी है और इमली वाला है, कोकोनट है और ये देख सकते हो एनी टाइम करके। ये काफी सारे फ्लेवर अपने पास ये मिलने वाले हैं। जितना भी माल चाहिए उतना आपको अवेलेबल मिल जाएगा। ये देख सकते हो इक्लियर्स वगैरह के भी, एक इक्लियर्स में एक फ्लेवर और आया हुआ है, ये वाला आपको दिखा देता हूँ, ये वाला फ्लेवर मिलने वाला है। ये भी 84 रुपये के जी के हिसाब से मिलेगा। इसमें भी आपको 300 दाने आने वाले हैं। और भी दोस्तों आपको और वैरायटी दिखा देता हूँ, अपने पास और भी टॉयज़ वगैरह की भी काफ़ी ज़्यादा वैरायटी मिल जाएगी। बट आपको जब भी, भी आना हो एक बार कंफर्म कर लीजिए और आप मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए कि कौन से आइटम आपको चाहिए, टॉफ़ी चाहिए या क्या चाहिए। ये देख सकते हो मैंगो करके है, काफ़ी शानदार फ्लेवर है, टेस्ट वाइज एक नंबर का माल है। एटी फोर रुपये के जी में आपको ढाई सौ पीस आने वाले हैं। मैंगो मिल जाएगी और ये देख सकते हो लॉलीपॉप भी अपने पास मिल जाएगी। दोस्तों वैरायटी काफ़ी है, आप जुड़िए, आपको बेस्ट रेट मिल जाएगी। अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा होगी तो कुछ ना कुछ तो डिस्काउंट आपको यहाँ से मिलने ही वाला है। आप ऐसे पैकिंग में भी कर सकते हैं, जार पैकिंग निकाल सकते हैं मार्केट में। अगर आपको रिक्वायरमेंट है कि आपको जार पैकिंग ही चाहिए, अगर आपकी क्वांटिटी अच्छी है तो हम आपको जार पैकिंग भी यहाँ से प्रोवाइड करा देंगे। जार पैकिंग का जो जार का खर्चा है, जो स्टिकर का खर्चा है और कार्टून का खर्चा है, ये आपको पे करना होगा और जार पैकिंग भी अवेलेबल हो जाएगी। अगर आप दोस्तों काम को बढ़ाते हैं तो आप ऐसे जार भी टॉयज के बना के भी मार्केट में सेल कर सकते हैं। मार्जिन दोस्तों काफी अच्छा रहने वाला है इन आइटम्स पे। ऐसे आपको स्टिकर, हर आइटम के स्टिकर, अधिकतर जितने भी आइटम है अपने पास इनके स्टिकर अवेलेबल है। दोस्तों ज्यादा से ज्यादा कोशिश कीजिए आप व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, कोई भी क्वेश्चन है तो व्हाट्सएप पे डालिए और आपको कुछ भी पूछना है तो आप मेरे से व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं या आप मेरे को कॉल भी कर सकते हैं। दोस्तों ट्राई कीजिए कि शाम को सात बजे तक ही कॉल कीजिए। बहुत से लोग बारह, रात को बारह बजे, एक बजे, दो बजे भी कॉल करते हैं, तो ऐसे कॉल अटेंड नहीं हो पाते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी एक और नए बिजनेस आइडिया के साथ, तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।